मसूरी की हरी भरी वादियों के बीचे स्थित लबासना एक ऐसा संस्थान जिसने अपनी स्थापना से लेकर अब तक भारत को 6,000 से भी जादा IAS ओफिसर देने का काम किया यहां न सिर्फ IAS बलकि IPS, IFS, IRS सहित कई अन्य सर्वीसेस के ओफिसर्स की भी सुरुवाती 3 महीने 15 दिन की एक साथ ट्रेनिंग होती है जिसे की फाउंडेशन कोर्स कहा जात लबासना का पूरा नाम लाल वहादूर सास्तरी नैसनल अकैडमी ओफ हैडमिनिस ट्रेसन है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि लबासना में IAS IPS सहित अन्य सर्वीसेस के ओफिसर्स की ट्रेनिंग के वक्त पूरे दिन का सेट्यूल कैसा होता है इसके साथ ही पूरे दिन किस-किस तरह की एक्टिविटीज होती है यह भी जानेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में आपको लबासना के बारे में काफी कुछ जानने को मिलेगा तो दोस्तों इस वीडियो के साथ अन्तक बने रही है चली दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं सुबह के 5 बजे हैं और इस सरसे लबासना में एक नए दिन की सुरुवात हो चुकी है अलाम बजने के साथ ही ओफिसर ट्रेनीस की नींद खुलती है नींद से जागने के बाद सभी ओफिसर ट्रेनीस 5.45 तक फ्रेस हो जाते हैं फ्रेस होने के बाद officer trainees track suit पहन कर polo ground के लिए जल्दी से निखाए polo ground में पहुँचने के बाद सभी officer trainees को तकरीबन एक घंटे तक कई तरह की exercise करवाई जाती है जैसे running और jogging इसके साथ ही कई अलग-अलग तरह की yoga exercise भी करवाई जाती है इस तरह से लगबख सुभा के साथ बच चुके हैं योगा exercise करने के बाद officer trainees को आपस अपने hostels की और जाते हैं hostels पहुचने के बाद officer trainees सबसे पहले सुभा की चाय का आनंद लेते हैं और उसके बाद अपना बचा हुआ pending work पूरा करते हैं इसके बाद dress code के अनुसार वो तयार होते हैं कई बार officer trainees को dress code को लेकर confusion भी हो जाता है कि आज कौन सा dress पहने ऐसा इसलिए क्योंकि Monday और Tuesday को coat trouser के साथ necktie पहनना compulsory होता है जबकि बागी दिन necktie पहनना optional होता है इसके अलावा ceremonial locations के वक्त ब्लैक जोद पूर सूट पहनना compulsory होता है सुभा के साड़े आट बच चुके हैं dress code के अनुसार तयार होने के बाद officer trainees प्रेकफास्ट के लिए academy की कर्म सिला building की और जाते हैं कर्म सिला building में ही officers miss है खास बात यह है कि इसी building में library भी मेस में पहुँचने के बाद सभी officer trainees breakfast करते हैं breakfast करते हुए officer trainees मेस की खिड़की से बाहर का अदुद रिस्यत देखते हैं जो कि है breakfast करने के बाद सभी officer trainees ग्यानसिला building की और जाते हैं ग्यानसिला building लबासना का एक एहम हिस्सा है ऐसा इसलिए क्योंकि ग्यानसिला बिल्डिंग में ही officer trainees की सभी तरह की classes होती है इस तरह से सुभ़ के 9.30 बच चुके है officer trainees की class शुरू होने का समय हो चुक academy में officer trainees को कई तरह के subjects पढ़ाय जाते हैं जिसमें की political science, public administration, law, economics, management and behavioral science, history and culture और एक language paper की भी class होती है लबासना में officer trainees की classes सुरू हो चुकी है 9.30 से 10.30 बचे तक पहली class चलती है उसके बाद दूसरी class 10.30 बचे से सुरू होती है जो की 11.30 बचे तक चलती है दो घंटे लंबी चली classes अटेंड करने के बाद officer trainees को 11.30 बचे से half an hour का tea break दिया जाता है इस दोरान officer trainees classes से बाहर आते हैं और इसी campus के AN जहा पलाजा से जाकर चाय पीते हैं चाय पीने के दोरान अपने दोस्तों से classes में पढ़ाये गए कई बिसेओं को लेकर चर्चा भी करते हैं आदे गंटे का tea breaks समाप्त होने के बाद सभी officer trainees अपने classes की और जाते हैं इस तरह से दोपहर के 12 बच चुके हैं officer trainees की class फिर से सुरू होती है 12 बज़े से 1 बज़े तक पहली class चलती है उसके बाद 1 बज़े से दूसरा lecture सुरू होता है जो की 1 घंटे तक चलता है दोस्तों लबासना तक पहुँचने के लिए UPSC civil service exam पास करना जरूरी होता है exam पास करने में optional papers की भी एक काफी महतुकून भूमी का होती है तो दोस्तों नीचे आप comment box में यह comment करके बताओ अगर आप UPSC civil service exam की तयारी करोगे तो इन में से एक किस subject को अपने optional paper के रूप में select करोगे नीचे comment में बताएं दोपहर के दो बच चुके हैं academy में officer trainees को अब एक घंटे का lunch break मिला है दो घंटे तक लगतार classes attend करने के बाद officer trainees अब classes से बाहर निकलते हैं और lunch करने के लिए officers miss की और जाते हैं जो की कर्मसिला विल्डिंग में स्थित है miss पहुँचने के बाद officer trainees lunch करते हैं वापस classes में जाते हैं और दोस्तों अगर आप UPSC civil service exam की तयारी कर रहे हैं तो आप कई तरह की किताबे पढ़ते होंगे लेकिन आपके पास कोई भी aci किताब नहीं होगी जो की exam की तयारी के नरम पहलूं के बारे में बात करे अगर आपको ऐसी ही एक किताब चाहिए तो आप the secret code of UPSC toppers book purchase कर सकते हैं ऐसा इसी है क्योंकि hard time tables के अलावा कई ऐसी techniques और strategies होती है जिसके बारे में UPSC toppers सहज रुप से आउगत होते हैं और इन्ही techniques और strategies की मदद से उन्हें अपने competitors को beat करने में मदद मिलती है यह book उन्ही secrets का खुलाजा है यह book mental strategies, study techniques और lifestyle habits के बारे यह किताब सो से अधिक UPSC toppers की सफलता की कहानी पर आधारित है जिनका author ने पिछले 15 सालों में interview लिया है इसमें UPSC toppers की 21 philosophies और 21 life equations के बारे में जानकारी दी गई है इसके साथ ही इसमें 21 गलतियां भी बताई गई है जो हर एक UPSC aspirant exam की तयारी के वक्त करता है यह book न केवल परिछा पास करने का roadmap है बलकि आपको एक IAS officer की तरह जीने के लिए भी तयार करता है तो दोस्तों अगर आप इस book को purchase करना चाहते हैं तो नीचे description box में link है link पर click करके आप इस book को Amazon या Flipkart से purchase कर सकते हैं अब वीडियो पर वापन दोपहर के 3 बच चुके हैं officer trainees की class फिर से शुरू होती है यह class एक घंटे तक चलती है इस तरह से 4 बच चुके हैं officer trainees की class खत्म होती है class खत्म होने के बाद officer trainees की अब ECM की class होगी ECM यानी extra curricular module ECM में कुल 15 तरह की skills होती है जिसमें से किसी एक ही skill को officer trainees को अपने interest के अनुसार select करना होता है officer trainees जो भी skills select करते हैं उसी की class उन्हें attend करनी होती है जैसे अगर किसी officer cooking select किया है तो उन्हें cooking की class attend करनी होगी वहीं अगर किसी officer trainees ने ECM के रुप में painting को select किया है तो उन्हें painting की class attend करनी होगी academy में हर दिन ECM की class एक घंटे की होती है एक बात और दोस्तों अगर आप इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ऐसी ही नॉलिजवल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सामके पांच बज चुके हैं ओफिसर ट्रेनीज की अब सभी तरह की क्लासिस खत्म हो चुकी है पूरे दिन 6 घंटे की क्लासिस अटेंड करने के बाद ओफिसर वापस होस्तल की और जाते हैं होस्तल पहुँचने के बाद ओफिसर ट्रेनीज अपने कपड़े चिंच करते हैं कपड़े चिंच करने के बाद officer trainees अब वर्काउट के लिए gym जाते हैं जिम में सभी तरह की well equipped facilities मौझूद है इसके साथ ही trainers भी guide करने के लिए उकलब होते हैं जिम में एक घंटे तक वर्काउट करने के बाद अब officer trainees वापस hostel जाते हैं होस्टल पहुँचकर officer trainees कुछ दیर अराम करते हैं कुछ दिर अराम करने के बाद, officer trainees होस्टल से बाहर जाते हैं सामके 0.5-6 बच चुके हैं officer trainees अपने δोस्तों के साथ academy से बाहर गंगा ढवा की ओर जाते हैं ये ढवा सब्ही officer trainees के बीच काफी लोग परीए है गंगा ढापा की दूरी लबासना से महच 500 मीटर है यहां ओफिसर ट्रेनीज चाय की चुसकी का आनद लेते हुए अपने दोस्तों के साथ बाते का पसंद करते हैं इसके अलावा कई ओफिसर ट्रेनीज सागलविल कैफे जाना भी पसंद करते हैं साफ़विल कैफिल लबासना के मेन एंट्रेंस गेट के बिल्किल करीब है यहां की कॉफी ओफिसर ट्रेनीस के बीच काफी ज़्यादा पॉपुलर है साम के साड़े साथ बच चुके हैं ओफिसर ट्रेनीस वापस एकैडमी लोटते हैं एकैडमी पहुँचने के बाद ओफिसर ट्रेनीस अपने होस्टल में जाते हैं होस्टल पहुँचकर ओफिसर ट्रेनीस कुछ दिर अराम करते हैं इस तरह से रात के आठ बच चुके हैं लबासना में डीनर का समय हो चुका है ओफिसर ट्रेनीज अपने होस्तल से निकल कर लबासना के ओफिसर मेस में जाते हैं, मेस में पहुँचने के बाद सभी ओफिसर ट्रेनीज एक साथ डीनर करते हैं, खास बात यह है कि लबासना का किचन काफी नीट और क्लीन होता है, इस किचन में कई सारे कुक्स होते हैं जो क इस दोरान कई officer trainees campus में अपने दोस्तों के साथ गुनते हैं वहीं कई officer trainees possible जैसे खेल अपने दोस्तों के साथ खिलते हैं के अलावा officer trainees billiards खेलते हुख भी अपना समय बिताना पसंद करते हैं रात के 10 बच को हैं officer trainees अपने hostels में जाते हैं होस्टल पहुंचने के बाद आफिसर ट्रेनीस पेंडिंग एसाइनमेंट और प्रेसेंटेशन पूरा करते हैं अपने काम को पूरा करने के बाद आफिसर ट्रेनीस जल्दी से गहरी नीन में सो जाते हैं क्योंकि सुबह पांच बजे उठना होता है तो दोस्तों ये था लबासना के नॉर्मल डे का सेडियूल अगर किसी दिन लबासना में कल्चरल इवेंट्स, सेरेमोनियल या स्पोर्ट्स एक्टिविटीज होती है तो लबासना के सेडियूल में थोड़ा बदलावक हो जाता है तो दोस्तों आज का अमारा वडियो यहीं पर समाप्त होता है अगर वडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकम को प्रेस कर लें चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वडियो में तब तके लिए जय हिंद वंदे मातरम